बात करते हैं खबरों वाले शेयर्स की। हमारे साथ मुंबई स्टूडियो से शरद जुड़ चुके हैं। शरद, गुड मॉर्निंग। ढेर सारी खबरें हैं, एक एक करके बताइए कहाँ पर नजर रहेगी आज?
जी गुड मॉर्निंग पूजा। तो सबसे पहला जो है paytm फोकस में रहेगा और यहाँ पे दो तीन इंपॉर्टेंट न्यूज़ फ्लोज आ रहे हैं। सबसे पहला है एक पॉजिटिव न्यूज़ फ्लो देखने मिल सकता है। एनपीसीआई ने अप्रूवल कर दिया है कि यहाँ पे paytm पार्टिसिपेट कर सकते हैं यूपीआई में थर्ड एप्लीकेशन प्रोवाइडर के ज़रिए, और इस पे जो है अलग अलग बैंक्स रहने वाले मल्टी बैंक मॉडल, तो उसके कारण जो है उनके यूपीआई की बिजनेस में जो है वो काम कर सकते हैं। इंपॉर्टेंटली आज आरबीआई की डेडलाइन भी है, जो हमें बता दें, पहले ही पता था फिफ्टीन अप्रैल का डेट है, जहां पे paytm को अपनी जो यूपीआई बिजनेस है शिफ्ट करनी पड़ेगी paytm payments bank पे। लेकिन जो कल एनपीसीआई से आया था ओवरऑल आप कह सकते हैं अनाउंसमेंट, तो उसके कारण जो है ये एक बहुत पॉजिटिव न्यूज़ फ्लो paytm के लिए है। और इम्पोर्टेंटली बता दें कि ऑलमोस्ट 85 परसेंट ऑफ उनके जो यूज़र्स हैं, paytm के मैनेजमेंट ने कहा था कि वो ऑलरेडी उनके बैंक्स एग्जिस्ट करते, तो स्विच ओवर ऑलरेडी हो चुका है। दूसरा स्टॉक रहेगा बायकॉन, एंड ऑफ कोर्स एक इंपॉर्टेंट डील भी उनके साथ एरिस लाइफ साइंस की हुई थी, लेकिन इंपॉर्टेंटली इंद्रनील सेन जो है सीएफओ के पद से रिजाइन कर दिए हैं, तो इंपॉर्टेंट जो है न्यूज़ फ्लो यहाँ पे आया है। zomato भी फोकस में रहेगा, उनके जो पीयर हैं क्विक सर्विस में जो जेप्टो के नाम के ऐप है, उन्होंने दो रुपये प्रति ऑर्डर जो है प्लेटफॉर्म फीस बढ़ा दिया गया है कुछ कुछ एरियाज़ में। अब ऑफ कोर्स zomato ने, zomato के जो ब्लिंकिट है जो क्विक सर्विस आर्म, उन्होंने भी ऑलरेडी बढ़ा दिया था लास्ट ईयर, तो एक इम्पॉर्टेंट कह सकते हैं कि प्राइस इंक्रीजेस डिलीवरी चार्जेस में देखने मिल रहा है, तो इनके पीयर ने भी बढ़ाया है, तो स्टॉक में आज रिएक्शन देखने मिल सकता है। इसके अलावा आज और एक अहम दिन है, सेबी और एएमसीज जो है फोकस में रहने वाले, क्योंकि आज स्ट्रेस टेस्टिंग के रिजल्ट्स आ रहे हैं म्यूचुअल फंड के जो मिड कैप और स्मॉल कैप स्कीम से उनके। ऑलरेडी कल रात को एबीएसएल एमएफ ने ऑलरेडी अपना एक्सप्लेन कर दिया था और उन्होंने कहा कि जो लिक्विडिटी स्ट्रेस नंबर्स हैं वो बहुत उनके जो है बहुत कंट्रोल में है और अच्छे नंबर्स देखने मिले हैं। याद रखिए और भी अन्य लिस्टेड एएमसी प्लेयर्स जैसे कि Nippon India, UTI AMC, HDFC AMC, ये भी आज जो है आंकड़े लाने वाले हैं उनके स्ट्रेस टेस्टिंग के लिए, और जो इनिशियल नंबर्स आ रहे हैं वो लार्जली अच्छे और डिसेंट लग रहे हैं। एसीसी को भी को, कोकिंग कोल माइन ऑर्डर मिला है मध्य प्रदेश में, वही ओएमसीज फोकस में रहने वाले, लेकिन तीन अहम रीजन है जिसके कारण आज गिरावट इन स्टॉक में देखने मिल सकती है। सबसे पहला तो प्राइस और डीजल का जो आप कह सकते हैं प्राइस कट आया है दो रुपये प्रति लीटर का, वो एक इम्पैक्ट है। इसके अलावा ब्रेंट क्रूड जो है 85 डॉलर्स प्रति बैरल के ऊपर चला गया है और जो सिंगापुर के जो जीआरएम है, जो ग्रॉस रिफाइनिंग मार्जिन, उसमें भी गिरावट आई है। अदानी ग्रीन एनर्जी भी फोकस में रहेगा, वो ऑपरेशनलाइज कर रहे हैं थ्री मेगा थ्री हंड्रेड मेगावाट का विंड पावर प्रोजेक्ट।
आपके गुजरात में। और कल जो थी मार्केट आवर्स के जस्ट पहले जो है एरिस लाइफ साइंस और बाइकॉन बायोलॉजिक्स का डील हुआ था। शाम को कॉन कॉल हुई थी, दो अहम बात सामने आई। सबसे पहला कि एरिस लाइफ साइंस इस डील को कर रहे हैं उसके कारण उनकी कर्ज बढ़ जाएगी, लगभग तीन हज़ार करोड़ की हो जाएगी। लेकिन जो मिड टर्म में आपके जो इंसुलिन पोर्टफोलियो है वहाँ पे सत्तर परसेंट ग्रॉस मार्जिन वो एक्सपेक्ट कर सकते हैं और इम्पोर्टेंटली वित्त साल 2028 के लिए 5000 करोड़ का रेवेन्यू टारगेट कर रहे हैं। आखिरी स्टॉक स्मॉल कैप में गुफिक बायोसाइंस, यहाँ पे बड़ा न्यूज़ है, कंपनी को पेटेंट मिली है स्किन ट्रीटमेंट ड्रग के लिए और ये जो है 2036 तक लागू होगी। तो यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट आया है।
ओके, बहुत ढेर सारी खबरें हैं इसमें। paytm फोकस में रहेगा, बायोकॉन, zomato, ऑयल मार्केटिंग कंपनियां <clears throat> और एएमसी कंपनियों पर भी नजर रखिए, इससे जुड़ी भी खबरें निकल कर आ रही हैं। तो ये कुछ खबरें तो फोकस में है ही, लेकिन इसके अलावा फुटसी इंडेक्स में बदलाव होने जा रहा है। कुछ stocks के एडिशन और वेटेज के चलते कुछ बदलाव होंगे निवेश में, और ये जो बदलाव है ये 15 march यानी कि आज से लागू होगा। तो किन stocks पर असर पड़ सकता है ये भी समझ लेते हैं। शरद हमारे साथ बने हुए हैं ये बताने के लिए। शरद, फुटसी इंडेक्स में जो बदलाव होने वाला है उसका भी अपडेट दीजिए।
जी बिल्कुल, फिटसी इंडेक्स का जो बदलाव है आज चेंजेस होने वाला है। जो एक्शन आपको दिखेगा आखिरी आधा घंटा या एक घंटे के जो टाइम होती है उस ट्रेड के समय जो है ज़्यादा फ्लोज देखेगा, मूवमेंट्स देखने मिलेगा और stocks में वॉलेटिलिटी रहेंगी। सबसे पहला ग्रुप ऑफ stocks है जहां पे सबसे ज़्यादा इनफ्लोज देखने मिल सकता है। यहाँ पे ऑफकोर्स बैंकिंग नेम में बड़े नाम है, H D F C bank, I C I C I bank, Kotak Mahindra bank, यहाँ पे जो है सबसे ज़्यादा इनफ्लोज देखने मिल रहा है। वही अगर थोड़े मिडिल नेम्स बात करें, मिड कैप नेम्स बात करें तो Sundaram finance, Suzlon energy, K P I T tech और फिनिक्स मिल्स जैसे stocks में जो है भारी इनफ्लोज देखने मिल सकती है। इनफ्लोज की तो हमने बात कर ली, लेकिन कुछ वॉल्यूम्स है वहाँ पे बहुत अच्छी प्ले देखने मिल सकती है। और I F L alternative research का ये रिपोर्ट है जहाँ पे कुछ stocks हैं जहाँ पे वॉल्यूम्स भी बहुत मूव कर सकती है इनफ्लोज के अलावा, वो है new India assurance, Thermax, TVS holdings, Lloyd metals और सुप्रीम पेट्रोकेम। तो ये लार्जली मिड कैप और स्मॉल कैप के नेम्स है जहाँ पे वॉल्यूम एक्शन ज़्यादा देखने मिल सकता है। तो ये एफ टी एस सी की एडजस्टमेंट्स है और याद रखिए last one hour of trade में जो है यहाँ पे वॉलेटिलिटी रहेगा।
हम्म, ओके, थैंक यू शरद आपका आ, ये पूरा अपडेट देने के लिए।